राजधानी दिल्ली के नेहरू पैलेस में बनी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच के बाहर आज कुछ लोग धरने पर बैठ गए हैं। जब हमारी टीम ने उन लोगों से बात की तो उन्होंने एक बड़ा खुलासा करते हुए बैंक मैनेजर पर एक करोड़ रुपए के गबन करने का आरोप लगाया है। वहीं उन्होंने बताया कि ये मामला चार से पाँच महीने से चल रहा है। हमने अपनी कंपनी के नाम से नेहरू पैलेस में बनी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच में खाता खुलवाया था। उन्होंने ये भी बताया कि हमारी कंपनी के बैंक से एक करोड़ रुपए की हेराफेरी का मामला सामने आया है, तभी हमने बैंक मैनेजर से शिकायत की, लेकिन बैंक मैनेजर ने बात को इधर-उधर करते हुए टाल दिया। वहीं हमें फरीदाबाद ब्रांच जाने को कहा गया, लेकिन हमने ये कहते हुए मना कर दिया कि हमने अपनी कंपनी का बैंक खाता नेहरू पैलेस ब्रांच में खुलवाया था, तो हम फरीदाबाद ब्रांच क्यों जाए। तभी हमें समझ आ गया कि हमारा पैसा गबन किया जा रहा है। वहीं फिर हमने पुलिस को सूचना दी तो पुलिस ने इस मामले में ग्यारह लोगों को कुछ महीने पहले ही गिरफ्तार कर लिया, लेकिन नेहरू पैलेस ब्रांच के मैनेजर हमें कोई भी जवाब नहीं दे रहे हैं। हमें मालूम है कि इस पैसे को गबन करने का सबसे बड़ा हाथ नेहरू पैलेस ब्रांच के मैनेजर का है। वहीं उन्होंने जल्द से जल्द बैंक के अधिकारियों से उनका पैसा देने और कंपनी का जितना नुकसान हुआ उसकी भरपाई करने की अपील की। वहीं उन्होंने कहा कि जब तक न्याय नहीं मिलेगा हम ऐसे ही लड़ाई लड़ते रहेंगे। वहीं आपको बताते चले कि इस लड़ाई को और मजबूत करने के लिए आम आदमी पार्टी के पहाड़गंज से पूर्व निगम प्रत्याशी भी अपने कई कार्यकर्ताओं के साथ उन लोगों को समर्थन देने पहुंचे और बैंक मैनेजर को सामने आने की अपील की। वहीं उन्होंने बताया कि दो दिन से इन लोगों का धरना चल रहा है, ना तो कोई बैंक का अधिकारी इनसे मिलने आया और ना ही बैंक मैनेजर जिसने एक करोड़ रुपए का गबन किया है। और क्या कुछ कहा मीडिया के सामने, आइए सुनते हैं इस रिपोर्ट में। INBCN NEWS के लिए संवाददाता ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।